हेलो दोस्तों, मेरे पास एक Poco X3 Pro है। यहाँ पे देखो इसका डीसी पावर सप्लाई में क्या रेटिंग आ रहा है। यहाँ पे देखो 170, 180 कुछ इस तरह रेटिंग आ रहा है, फिर जीरो हो रहा है। और ये डीसी पावर सप्लाई से ये मोबाइल ऑन भी नहीं होता है, तो इसलिए इसमें इस तरह ही रेटिंग आएगा, ठीक है। और चार्जर लगा के देखते हैं क्या रेटिंग आ रहा है, एम्पियर क्या ले रहा है। यहाँ पे यहाँ पे देखो 0.2 एम्पियर ले रहा है। और ये फ़ोन किसी भाई ने कोरियर किया है और ये फ़ोन में पावर आईसी, नेटवर्क आईसी का एरिया में कुछ चेक किया होगा, लेकिन यहाँ पे आके कुछ फ़ायदा नहीं है। कुछ कुछ मॉडल कुछ कुछ मॉडल है ऐसा, अगर डेट आता है तो आपको इधर उधर दूर के भाग के कुछ फ़ायदा नहीं है। डायरेक्ट सीपीयू को हिट करो, मतलब डायरेक्ट सीपीयू में हिट। हिट मतलब क्या है? हिट मतलब सीपीयू को निकालो, रिवॉल्व करो। समझ गया मेरा बात को? कुछ कुछ मॉडल में। और ये Poco X3 Pro जो है, ये बहुत सारे भाई ने क्या करता है, सीपीयू निकलने का टाइम में फ़ोन को डेड कर देता है। मेरे हाथ में भी बहुत सारे फ़ोन डेड हुआ, ऐसा कोई बात नहीं कि नहीं हुआ। आपको अभी थ्री कैपेसिटर देखा गया, यहाँ पे देखो, यहाँ पे दो कैपेसिटर और यहाँ पे एक कैपेसिटर। यहाँ पे चेक करना है मीटर से पहले, देखो यहाँ पे कितना रेटिंग आ रहा है। यहाँ पे देखो 500 और इस कैपेसिटर में 350। ये रिवॉल्व करने से पहले आपने देख लिया है ना, इतना रेटिंग आ रहा है। अगर आपका फ़ोन में ये रिवॉल्व होने का बाद में यहाँ पे 10, 15, 20, 25, 30 इस तरह कुछ रेटिंग आता है या तो ज़ीरो, तो फिर आपका फ़ोन नहीं बनेगा। और ये 10, 15, 20, 30 इस तरह रेटिंग क्यों आता है? क्योंकि आप लोग जो ब्लेड यूज़ करते हैं वो थोड़ा हार्ड होता है, इसलिए।
आपको इस काम करने के लिए जो ब्लेड होता है बहुत ही हल्का पतला होना चाहिए और इस ब्लेड का मॉडल है ज़ीरो डबल वन। ऐसा कोई बात नहीं है कि इसी मॉडल का ही ब्लेड यूज़ करना पड़ेगा आपको। आपका पास में दूसरा तीसरा भी ब्लेड हो सकता है, लेकिन बहुत ही इस तरह देखो, बहुत ही इस तरह हल्का पतला होना चाहिए। यहाँ पे देखो, ठीक है, ये हल्का पतला क्यों चाहिए? क्योंकि आपका जो सीपीयू है, ये सीपीयू जो है ना बहुत ही पतला हल्का सा है। इसमें अगर हम लोग ज़्यादा हार्ड ब्लेड यूज़ करेंगे तो यह आईसी जो होता है ना, ये आईसी डैमेज हो जाता है, आईसी टूट जाता है कभी कभार, ठीक है। और ये बातों बातों में तो हम कितना हिट कर रहा है, क्या कर रहा है, ये सब भूल गया है। तो आप लोग स्क्रीन में देख लीजिए कितना हिट किस टाइम दे रहा है, ठीक है। मैंने सीपीयू को निकाला है क्विक 861 ब्लोअर से, आईसी को निकाला है और बैठने का टाइम में मेरे पास जो नॉर्मल ब्लोअर है उसी को यूज़ कर रहा है। मेन बात होता है निकलना, बैठाने के लिए तो आप किसी भी ब्लोअर को यूज़ कर सकते हैं, कुछ दिक्कत नहीं है। लेकिन क्विक का जो ये ब्लोअर है ये थोड़ा अच्छा ही है। इसमें आईसी जो होता है ये इतना जल्दी डैमेज नहीं होता है। मैंने देखा, ये दूसरा ब्लोअर को भी यूज़ करके मैंने देखा था, लेकिन उसमें थोड़ा आईसी कभी कभार आईसी फूल जाते हैं, बोर्ड डैमेज हो जाता है कभी कभार, मैंने देखा है। लेकिन मैं बुराई नहीं करूँगा क्योंकि जिसको काम करना आता है वो मार्केट का चाइनीज़ ब्लोअर से भी काम कर लेगा, ऐसा कोई बात नहीं है, ठीक है ना। काम करना आना चाहिए, हम लोग को तो काम करना आता नहीं है, तो हम लोग के पास एक से बढ़कर एक ब्लोअर अगर रहेगा फिर भी हम लोग नहीं सकेंगे, है ना, ऐसा ही होता है। तो मेन बात होता है प्रैक्टिस, प्रैक्टिस करो ऑटोमेटिकली बन जाएगा हर एक काम। और मैंने ज्वाइन बटन का ऑप्शन खोल दिया है, ये आपको मेरा चैनल में दिख जाएगा, जहाँ पे सब्सक्राइबर दिख रहा है उसका साइड में देखो एक ज्वाइन बटन का ऑप्शन है, वहाँ पे जाइए तो वहाँ पे आपको हर एक डीलर का कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह मिलेगा। मेरे पास क्या क्या टूल्स है, हर एक टूल्स का डिटेल्स वहाँ पे मिल जाएगा।
अभी आईसी के ऊपर में जो ब्लैक पेस्ट देख रहा है, ये आयरन से धीरे धीरे करने से निकल के आ जाता है। इसके साथ में आप चाहे तो ब्लोअर को ऐड कर सकते हैं, नहीं चाहे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। धीरे धीरे करने से ये ऑटोमेटिकली निकल के आ जाता है। अगर आप चाहे ब्लोअर भी ऐड कर सकता है, कुछ दिक्कत नहीं है। इस टाइम अगर ब्लोअर आप ऐड करेंगे तो आपको वन सेवेंटी वन एट्टी इतना ही हीट रखना पड़ेगा, ज़्यादा हीट मत दीजिए, ठीक है। अगर आईसी के अंदर में दो एक कैपेसिटर नहीं भी रहता है कुछ दिक्कत नहीं है, कंटिन्यू करते रहो काम को, ठीक है। अगर आप सोचेगा कि भाई नहीं कैपेसिटर लगाना ही पड़ेगा, ये कैपेसिटर लगाने का चक्कर में आईसी को भी आप डैमेज कर देगा। मैंने बहुत सारे फ़ोन को बनाया है, चार कैपेसिटर के अंदर में एक भी कैपेसिटर नहीं था, अभी भी चल रहा है फ़ोन, अभी भी फ़ोन चल रहा है, ऐसा कोई बात नहीं है कि नहीं चल रहा है। अगर आईसी के अंदर में कैपेसिटर लगा है तो सही है, फिर सही है। अगर निकल गया है, आप सोच रहे हैं कि उसको हम लगा देगा दोबारा, तो मेरा ख्याल से उसके चक्कर में ना पड़े, वही अच्छा होगा। और एक बार आईसी को अच्छे से देख लो, क्या आईसी फूल गया है, क्या आईसी फाट गया है। अगर आईसी फाट गया है, आईसी फूल गया है, तो फिर आपको मेहनत करके कुछ फ़ायदा नहीं है, ठीक है। और ये जो रैम है इसको भी आयरन से ही निकलेगा। अगर आप चाहे तो इसमें भी ब्लोअर ऐड कर सकते हो, नहीं तो ये आयरन से निकल जाता है, कुछ दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। अगर आप लोग फेसबुक पर मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल भी है Big Mobile Repair नाम से, उसमें आइए जुड़िए। उसमें लगभग सेवन फिफ्टी जैसा वीडियो होगा और एक लाख जैसा सब्सक्राइबर होगा। तो प्लीज़ आइए और जल्दी से मेरा एक लाख कंप्लीट कर दो भाई।
और मेरे पास जो पीपीटी पेस्ट है ये मैकेनिक का है, ठीक है, वन एट्टी थ्री डिग्री। आप लोगों ने इस महीने में कितना सीपीयू सक्सेस किया तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बोलिएगा। हम डेली पाँच से सात सीपीयू का काम करते हैं, मिनिमम पाँच पीस का। तो ऐसा कोई बात नहीं है कि मेरा हर एक सीपीयू का काम सक्सेस होता है, ऐसा कोई बात नहीं है। किसी किसी दिन ऐसे भी होता है हर एक सीपीयू सक्सेस हो जाता है, हर एक। और हम डेली सीपीयू का ही काम करते हैं आज का डेट में। और किसी किसी दिन दो तीन एक नहीं भी बनता है। हम अगर चाहे तो डेली पाँच छः सीपीयू का वीडियो कर सकता है, लेकिन क्यों नहीं करते उसका भी एक कारण है। पोको एक्स टू, एक्स थ्री कुछ कुछ मॉडल जो मेरा ऑलरेडी वीडियो बहुत सारे है, तो ये सब का ही काम ज़्यादा आ रहा है। अगर हम इसी का ही वीडियो बार बार अपलोड करेंगे तो आप लोग भी बोलेगा ये पागल हो गया, है कि नहीं। आज का डेट में Poco X two, X three, K twenty ये सब ज़्यादा ख़राब हो रहा है। ख़राब बोलने से सिर्फ सीपीयू का ही फॉल्ट आ रहा है। तो इसलिए ज़्यादा वीडियो हम नहीं करते हैं। यूट्यूब में आपको चाहिए हर दिन कुछ न्यू ट्रिक्स, है कि नहीं। अगर डेली एक ही वीडियो लेके आएगा तो आप लोग भी बोर हो जाएगा। अभी यहाँ पे सीपीयू लगाने का बाद में कैपेसिटर को चेक करना है, ठीक है। इस पॉइंट पर देखो, अगर इस तरह 400, 300 रीडिंग आता है तो सही है। अगर इस तरह 400, 300 रीडिंग आता है तो सही है। अगर यहाँ पे 10, 15, 20 रीडिंग आता है, 30, 40, 50 तक रीडिंग अगर आता है तो फिर आपका फ़ोन नहीं बनेगा। तो फिर इसका मतलब आपका सीपीयू डैमेज हो गया, आपका सीपीयू शॉर्ट हो गया, ठीक है। पहले सीपीयू को बैठाने का बाद में मैंने जो पॉइंट आपको दिखाया है उसी पॉइंट पर आपको चेक करना है मीटर से। अगर उसमें दस, पंद्रह, बीस, तीस, पचास, ज़ीरो इस तरह कुछ रेटिंग आता है तो फिर आपको मेहनत करके और दूसरा तीसरा जगह में काम करके कुछ भी फ़ायदा नहीं है, आप उसी वक्त काम को छोड़ सकते हो। एक्स्ट्रा टाइम देने का कुछ दरकार नहीं है उसमें। अगर इस पॉइंट पर आपको शॉर्ट दिख रहा है तो ज़ीरो से लेके सिक्सटी के अंदर में अगर शॉर्ट दिख रहा है तो आप काम को छोड़ दो उसी टाइम। मैंने बहुत सारे सेट को देखा अभी तक, क्योंकि मेरा यहाँ पे तो हर एक जगह से करियर से माल आता है। आपने देखा होगा मेरा यहाँ पे डेली माल आता है करियर से, मिनिमम पाँच पीस डेली, ऊपर से कभी-कभी दिन दस पंद्रह भी आता है। तो यहाँ पे देखो मेरा सीपीयू रैम परफेक्टली बैठ गया है, किसी प्रकार का भी शॉर्ट नहीं है। अगर शॉर्ट होता तो ये सेट ऑन नहीं होता, तो इसमें शॉर्ट नहीं आ रहा है तो अभी ये सेट हंड्रेड टेन परसेंट ऑन होगा, हंड्रेड टेन परसेंट। अगर उस एरिया में आपको शॉर्ट देखता है तो उसी टाइम आप मोबाइल को छोड़ सकते हो, ठीक है। उसका पीछे और टाइम मत लगाओ, दूसरा काम करो। और ये नॉर्मली तो बैटरी डाउन होना ही है, क्योंकि सीपीयू ख़राब होने से सेट पड़ा रहता है कुछ दिन, और ये कुछ दिनों के अंदर में बैटरी डाउन हो जाता है। अभी थोड़ा सा चार्जर लगा के देखते हैं क्या चार्जिंग लोगो आ रहा है कि नहीं। यहाँ पे लाइट ब्लिंकिंग कर रहा है, यहाँ पे जो इंडिकेटर है ये ब्लिंकिंग कर रहा है। तो एक बार देखते हैं क्या चार्ज आगे बढ़ रहा है क्या नहीं। 82, 83, 84, हाँ चार्ज भी हो रहा है। थोड़ा सा ही वेट करेंगे, फिर आपको सेट को ऑन करके भी दिखाएगा। तो दोस्तों मेन बात होता है प्रैक्टिस। आप प्रैक्टिस करो, ऑटोमेटिकली आपका हर एक काम बन जाएगा। सीपीयू का काम आज का डेट में बहुत ही ज़्यादा आ रहा है, तो इसलिए आप लोग भी रेडी हो जाओ बहुत ही जल्दी सीपीयू का काम करने के लिए। अगर टूल्स वगैरह चाहिए तो मेरा चैनल में ज्वाइन बटन का ऑप्शन दिख रहा है, उसी में जाके ज्वाइन करो। आपको एक बार ही पे करना है, वहाँ से सारे डिटेल्स लेना है, कहाँ से मेरा माल आ रहा है, और आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। हम ये नहीं बोलता है कि भाई आप लोग मेरा यहाँ पे ज्वाइन कर लिया, तीन चार सौ रुपये दे दिया और आपका नुकसान हो रहा है, ऐसा बात नहीं है। आपका फ़ायदा ही होगा, क्योंकि वहाँ पे जो कॉन्टैक्ट नंबर मिलेगा आपको उसमें लगभग एक सौ साठ का स्टेंसिल वगैरह मिलता है।
मैकेनिक का एक सौ साठ सत्तर अस्सी में स्टेंसिल ना स्टेंसिल भी मिल जाएगा आपको, तो आपका उसमें लॉस नहीं होगा। ज्वाइन कर लीजिए। तो यहाँ पे देखो सेट ऑन हो रहा है। दोस्तों आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, अच्छा लगे बुरा लगे जैसे भी लगे कमेंट करके बोलिए। अगर आप लोग फेसबुक पर देख रहे हैं मेरा वीडियो तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा और फॉलो करके रख दीजिएगा। Thank you so much.